कहते हैं जब कभी नदी गहरी होने लगे तो उसमें छेनी, हथौड़ी, लोहा, पीतल, तांबा, इन सब का काम होता है। और जानते हैं आप पीतल का सबसे बड़ा काम कहाँ होता है भाई साहब? आपको तो पता है, आप बताइए।
बताएं बताएं बताएं। मुरादाबाद में।
मुरादाबाद। और जब मुरादाबाद में सबसे बड़ा पीतल का काम होता है तो वहीं से पीतल के बीच से निकलकर दिल का एक आदमी जब आता है तो उसका नाम होता है प्रवीण राही। जोरदार तालियों से उनका इस्तकबाल है।
वाह प्रवीण भैया वाह।
News 24 के सभी श्रोताओं को प्यार भरा नमस्कार। इतनी सुंदर महफिल सजाई है News 24 ने, इसके लिए साधुवाद। आइए, मैं अभी हमारे संदेश भाई ने कुछ प्रयोग की बातें करी, नजरों से लेकर कुछ इन्होंने इस तरीके की बात कही, तो मुझे अपना एक शेर याद आ गया।
हम्म हाँ हाँ
क्योंकि होली प्रयोग का विषय है, रंगों का सब्जेक्ट है, और रंग जो है प्रयोग के बिना संभव नहीं है साहब।
वाह, क्या कहने, हम्म वाह,
और होली में हर तरीके का प्रयोग होता है। इसी हर्षोल्लास के साथ, इसी ठहाके के साथ, इसी आ, मस्ती के साथ, ठिठोली के साथ मैं आपके बीच में एक प्रयोग रखता हूं, सुने आप, खासकर संदेश भाई के लिए।
हम्म स्वागत।
नजरों की बात करिए आपने, उनकी नजरें सीसीटीवी जैसी हैं,
आए हाय,
उनकी नजरें सीसीटीवी जैसी हैं, उनकी नजरें सीसीटीवी जैसी हैं, मेरी क्या हम सबकी बीबी ऐसी हैं।
सीसीटीवी जैसी है, क्या कहने, वाह वाह,
क्या बात है, क्या बात है,
उनकी नजरें सीसीटीवी जैसी हैं, मेरी क्या हम सबकी बीबी ऐसी हैं।
हम्म हम्म
ये तो सबको बचा रखा है मेकअप ने,
क्या बात,
वाह।
आप अपने ऊपर नहीं लीजिएगा, ये ठिठोली का विषय है, होली ठिठोली का ही सब्जेक्ट है।
नहीं नहीं भावना जी ने आज, आ, नहीं नहीं अरे नहीं, आज कराया ही नहीं है इन्होंने मेकअप।
आज मेकअप नहीं कराया।
हाँ आज कराया नहीं है।
ये तो सबको बचा रखा है मेकअप ने, मुझसे पूछो किसकी कैसी कैसी है।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है।
आइए मैं आइए मैं होली के विषय पर आ जाता हूं। भाई ने ब्रज की बात करी, ब्रज का एक नया किस्म का आपको प्रयोग देता हूं, सुने आप। ब्रज में तो चढ़ा हुआ है, ब्रज में तो चढ़ा हुआ है सबको खुमार होली का, आनंद लूट लो प्यारे, आनंद लूट लो प्यारे इस लठ मार होली का, आनंद लूट लो प्यारे इस लठ मार होली का, गोकुल में ठोके ताल टोलियां मस्तों की, होली में करे धमाल टोलियां मस्तों की।
हम्म पढ़ ही रहे। हाँ होली का क्या कहने प्रवीण जी, हम्म वाह, हम्म हम्म वाह
सुने, भांग का भांग का पर्व है ये, ठीक है। नशे में हम किस तरीके से झूमते हैं, लेकिन हर सीमाओं को ध्यान में रखते हुए इस तरीके का पर्व है साहब।
वाह
तब मैं अपनी बात रखता हूं।
हम्म
छलकाले जाम नशीले, छलकाले जाम नशीले, जी भर के मदिरा पी ले, जीवन की डगर कठिन है, कुछ पल खुशी के जी ले, करे बात बड़ी कमाल टोलियां मस्तों की, होली में करे धमाल टोलियां मस्तों की, खुशियों के फूल खिलेंगे,
वाह ले वाह जी ले वाह
लास्ट में, लास्ट में करा।
खुशियों के फूल खिलेंगे जब हम तुम गले मिलेंगे, खुशियों के फूल खिलेंगे जब हम तुम गले मिलेंगे, अपनी अपनी राधा के संग सब मोहन संग चलेंगे, चले हिरनी जैसी चाल टोलियां मस्तों की, चले हिरनी जैसी चाल टोलियाँ मस्तों की, Holi में करे धमाल टोलियाँ मस्तों की।
हम्म वाह लेंगे तुम गए वाह चाल यहाँ होली की वाह टोलियाँ मस्त वाह। टोलियाँ।
जी बेहद शुक्रिया आप सभी का।
वाह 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 भाई एक बार जोरदार तालियाँ टोलियाँ मस्तों की। देखिए टोलियाँ मस्तों की तो धमाल कर ही रही हैं, लेकिन ये अभी इन्होंने कहा सबकी बीबी सीसीटीवी जैसी है, मतलब उसकी क्या, भाई साहब मैं अपनी पत्नी के बारे में बता सकता हूँ आपको कैसी है, सुनिए।
जी स्वागत।
कि फूटी हुई अरमान की भड़िया निकल गई, फूटी हुई आप पर नहीं लागू है, फूटी हुई अरमान की भड़िया निकल गई, और पिक्चर में जो बिल्डिंग थी वो मड़िया
वाह क्या बात है। हाँ कोई बात नहीं।
निकल गई।
निकल गई।
निकल गई, और गैया समझ के लाई थी मम्मी जिसे घर में,
अच्छा है,
क्या बात
घर आई तो वो मर कहीं पड़िया निकल गई, घर आई तो वो मर कहीं पड़िया निकल गई।
निकल गई क्या बात है क्या
आइए <laughs> आइए
वाह मुकेश भाई वाह।
बहुत अच्छा
जब ये ये पड़िया आ ही चुकी है अपने घर पे, तो इस पड़िया को कंट्रोल करने वाला एक बहुत तगड़ा गौ पालक चाहिए था, और आप।
हम्म।